सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु निरंकार दातार, आप साध संगत माँ के आशीर्वाद से दासी ये विचार रखने जा रही है। इन विचारों द्वारा हमें यही समझाया गया है कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है, honesty is the best policy. और शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज भी संपूर्ण हरदेव sampuran avtar vani के शब्द द्वारा हमें समझा रहे हैं। दसा नवां दी किरत कमानी नहीं बनना दूजे ते भार, कि हमने अपनी मेहनत की कमाई से अपना और अपने परिवार का गुजारा करना है, हमने ईमानदारी से जीवन बिताना है, किसी के साथ हमने धोखा नहीं करना है और हमने अपने हक हलाल की कमाई से गुजारा करना है। इसी तरह की एक छोटी सी story है, दासी आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है। आप जी परवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी, ये story है तो किसी संसारी परिवार के बारे में, लेकिन इससे भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि जिस तरह हमारे Satguru mata Sudiksha जी महाराज भी हमें हर पल समझा रहे हैं और जितने भी गुरु पीर पैगंबर इस धरती पर आए हैं सभी ने हमें यही समझाया है कि हमने अपना गृहस्थ धर्म में रहना है और हक हलाल की कमाई से गुजारा करना है, किसी के साथ बेईमानी नहीं करनी है और हमेशा सत्य का सहारा लेना है। कहते हैं और हम सत्य का सहारा लेना है, सत्य सबसे बड़ा धर्म है, सच बोलना है। कहते हैं कि कहानी इस प्रकार है, story इस प्रकार है। एक लड़का कहने लगा कि गिरधारी चाचा जी हमारे स्कूल के पास में ही चाट पकौड़ी का ठेला लगाते थे, यानी कि रेहड़ी लगाते थे, जिस पर वह गर्मा गर्म पूरियां, छोले, गोलगप्पे और चाट बेचते, जिनकी प्रसिद्धि बहुत दूर दूर तक थी। उनका नाम दूर दूर तक फेमस हो गया था। वह सुबह उठकर रेहड़ी लगाते थे। उनके रेहड़ी लगाने की बस देर होती थी कि कस्टमर्स की भीड़ लग जाती थी। वो कहने लगा लड़का कि हमारे स्कूल के पास ही बस स्टैंड था और उससे कुछ आधा किलोमीटर दूरी पर ही रतनपुर नामक स्टेशन था। एक बार की बात है कि एक दिन किसी बड़े आदमी ने, जो कि अभी-अभी किसी काम से रतनपुर आया था और शायद उसने छोले कुलचे गिरधारी चाचा जी से खाए थे, उसका कोई ज़रूरी सूटकेस गिरधारी चाचा जी की रेहड़ी पर ही छूट गया था।
दरअसल उस आदमी का नाम दीपक था। बस स्टैंड के पास में ही स्टेट बैंक की रतनपुर ब्रांच थी, जिससे दीपक पैसे निकलवाने आया था। दीपक की माँ बीमार और हॉस्पिटल में एडमिट थी। उस दिन उसकी माँ का हॉस्पिटल में ऑपरेशन होने वाला था, जिसके लिए दीपक को रुपयों की ज़रूरत थी। इसलिए दीपक ने बैंक में से पैसे निकलवाए और उसके बाद उसने सोचा कि अब मैं नाश्ता भी कर लेता हूँ। वो गिरधारी चाचा जी की रेहड़ी पर नाश्ता करने लगे। नाश्ता करते करते वो अपना, उनके पास किसी का फ़ोन आ गया और वो अपना सूटकेस उठाना भूल गए। उन्होंने जल्दी जल्दी में नाश्ता किया और रुपयों से भरा बैग गिरधारी चाचा जी की शॉप पर ही उनका छूट गया। कुछ ही घंटों में उन्हें याद आया और वह भागता हुआ गिरधारी चाचा जी की दुकान पर आया और अपना रुपयों से भरा बैग ढूँढने लगा। लेकिन गिरधारी चाचा जी उस समय खाना खाने के लिए घर चले गए थे। शॉप पर, दुकान पर उनका भतीजा बैठा था। उनके भतीजे ने दीपक से कहा, आप बिल्कुल मत घबराइए, हमारे गिरधारी चाचा जी बहुत ही ईमानदार व्यक्ति हैं। बैठिए, मैं आपको किसी पेपर पर उनके घर का एड्रेस लिखकर दे देता हूँ। दीपक के चेहरे पर घबराहट ज्यों की त्यों बनी हुई थी। वह बहुत ही घबराया हुआ था। उसके मन में यही आ रहा था कि पता नहीं मेरा सूटकेस मुझे मिलेगा कि नहीं, मुझे मेरे रुपए मिलेंगे कि नहीं। उनके भतीजे ने, विष्णु ने एक पेपर पर गिरधारी चाचा जी का एड्रेस लिखकर दीपक को दिया तो दीपक तुरंत गिरधारी चाचा जी के घर पहुँचा। गिरधारी चाचा जी भोजन करके आराम कर रहे थे। तभी दीपक घर में, उनके घर में आ गया। गिरधारी चाचा जी को सामने देखकर उसकी सांस में सांस आई। दीपक घबराया हुआ परेशानी की हालत में बोला, मेरा एक सूटकेस जिसमें करीब दो लाख रुपए थे, शायद आपको आपकी दुकान पर ही रह गया था। दरअसल मेरी माँ बहुत बीमार है और हॉस्पिटल में एडमिट है। उनके इलाज के लिए ही मैं बैंक में आया था। बैंक से रुपए निकालकर मैं आपकी रेहड़ी पर नाश्ता करने लगा और तभी एक मोबाइल फ़ोन आया और मैं जल्दी में मोबाइल फ़ोन पे बात करने लगा और जल्दी में वहाँ से निकल गया। गलती से शायद मेरा सूटकेस आपकी रेड़ी पर ही छूट गया होगा, क्या वह आपको मिला था? गिरधारी चाचा जी ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, वो मेरी रेड़ी पर ही छूट गया था और मैंने उसे संभाल कर रख लिया है, वो मेरे पास ही है। फिर वो कहने लगे कि शायद आप जल्दी में अपना सूटकेस छोड़कर चले गए। उस समय मेरी शॉप पर बहुत भीड़ थी, बहुत रश था, इसलिए मैं अपने कस्टमर्स को निपटाता रहा। लेकिन जब मैं कस्टमर से फारिग हुआ तो देखा ब्लैक कलर का एक सूटकेस मेरी रेहड़ी के पास में रखे बेंच पर पड़ा हुआ था। जब मैंने सूटकेस खोल कर देखा तो उसमें ढेर सारे रुपए थे। शॉप पर इतना पैसा रखना मुझे ठीक नहीं लगा, इसलिए वह सूटकेस लेकर मैं सीधे घर खाना खाने चला आया। अभी खाना खाकर लेटा ही था कि तुम चले आए। वह अपनी पत्नी को आवाज़ देकर बोले, हमारे यहाँ मेहमान आए हैं, इनके लिए लस्सी लेकर आओ। दीपक ना ना करता रहा, लेकिन गिरधारी चाचा जी के अच्छे कोमल व्यवहार के आगे उसकी एक ना चली। उनकी पत्नी लस्सी लेकर आई। वह लस्सी बहुत ही अच्छी बनी हुई थी, जिसमें मेवे और गुलाब जल भी मिला हुआ था। उसे पीकर उस चिलचिलाती हुई गर्मी में भी दीपक की आत्मा खुश हो गई। तब गिरधारी चाचा जी ने अलमारी में रखा सूटकेस निकाल कर दीपक के हवाले कर दिया। सूटकेस देते हुए वह बोले, गिन कर देख लो आपके रुपए पूरे हैं या नहीं। दीपक ने सूटकेस खोल कर देखा, जिस तरह के बैंक में नोटों से भरा सूटकेस उसे दिया गया था वे वैसे ही थे। नोटों से भरी गड्डी उसको दी गई वो वैसी ही थी। उसने एक बार नोटों की गिनती की, नोट पूरे थे। दीपक ने सूटकेस में से कुछ रुपए निकालकर गिरधारी चाचा जी को इनाम के रूप में देने चाहे, लेकिन उन्होंने पैसे लेने से मना कर दिया। वह दीपक से बोले, बेटा, जीवन में मैंने नाम बहुत कमाया है, फिर मैं शुरू से खुददार भी रहा हूँ। आज इतनी उम्र हो गई है, खुद कमाता हूँ और अपने परिवार का पालन पोषण करता हूँ। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारे ये रुपए, तुम इन रुपयों से अपनी माँ का इलाज करवाओ करवाओ। दीपक गिरधारी चाचा जी के को बड़ी हैरानी से देख रहा था। उसे बड़ी हैरानी हो रही थी कि दुनिया में गिरधारी चाचा जैसे ईमानदार और खुददार लोग भी मौजूद हैं। संगत जी, ये story हमें बहुत कुछ सिखाती है कि हमेशा ईमानदारी से कमाया हुआ पैसा ही काम आता है। कभी भी अगर किसी को इस तरह किसी का सूटकेस मिले या कोई भी चीज़ मिले, वो उस तक पहुंचाने की कोशिश, पूरी से पूरी कोशिश की जाए। और जो किसी की चीज़ गुम हो जाती है और किसी को मिलती है, जब वो उसकी चीज़ वापस करता है, चाहे रुपए हो चाहे कोई वस्तु हो, तो उसकी जो आत्मा दुआएं देती है, उन दुआओं का तो कोई अंत ही नहीं होता। उसमें तो इतने आशीर्वाद इस निरंकार दातार के छुपे होते हैं कि जिसका वर्णन करना ही बहुत मुश्किल है। और ईमानदारी से कमाया गया धन ही अच्छी खुशी दे सकता है, सुखी इंसान को रख सकता है। कभी भी हमारे मन में कोई ऐसे भाव ना आए कि हम किसी के पैसे पर या वस्तु पर अपनी नज़र रखें। सतगुरु दातार निरंकार हमें हमेशा यही समझाते हैं कि हमने ईमानदार बनना है और ईमानदारी से ही अपना जीवन यापन करना है। हमने कभी भी किसी प्रकार का लालच नहीं करना। अगर लालच करना है तो हमने इस प्रभु परमात्मा के नाम का करना है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सिमरन करें, सत्संग करें, सेवा करें। यही हमारे साथ जाना है और कुछ भी साथ नहीं जाना, सब कुछ यही रह जाना है। इसलिए हम ईमानदार बने और सतगुरु के आशीर्वादों के भागीदार बने। sampuran hardev vani में भी लालच पर आधारित शब्द के द्वारा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज हमें समझा रहे हैं, लालच करना ठीक नहीं है, तू लालच ना कर बंदे, गलत रास्ता है ये, इस पर पग ना अपना धर बंदे। सतगुरु बाबा जी हमें समझा रहे हैं कि ये इंसान कभी भी लोभ लालच ना करना इस माया का, क्योंकि ये रास्ता बड़ा गलत है, इस पर अपने कदम बढ़ने मत देना। दौलत के लालच में एक दिन गुनाहगार हो जाएगा, जहाँ न जाना था तुझको उस ओर ही कदम बढ़ाएगा। कि ये जो माया होती है, ये इसको नागिन की संज्ञा दी गई है कि जिस तरह एक नागिन होती है वो अपने बच्चे को जन्म देकर खुद ही खा लेती है, इसी तरह दौलत को जो है वो नागिन की तरह, नागिन के साथ उसकी तुलना की गई है कि जिस तरह नागिन अपने बच्चों को भी नहीं छोड़ती, इसी तरह जो गलत तरीके से घर में माया आ जाती है वो एक दिन इंसान को ख़त्म कर देती है। जिस तरफ उसके कदम नहीं जाने होते उस तरफ वह कदम बढ़ा लेती है। जिस तरह की आप सभी समझते हैं इस बात को कि उस इंसान के कदम बुरे कामों में लग जाते हैं, बुरी चीज़ों में लग जाते हैं। तो यहाँ पर यही समझाया है, लालच के कारण ही गुरुमुख से बेमुख बन जाएगा। ये लालच, लोभ लालच, ये माया का ऐसा है कि कहते हैं कि ये गुरुमुख से बेमुख बना देता है, ये सेवा सिमरन सत्संग के रास्ते से भी हटा देता है। ये माया बड़ी नागिन होती है, सच्चाई को छोड़ के बंदे सदा झूठ अपनाएगा और फिर ये सच का रास्ता जब छूट जाता है, माया में इंसान लिप्त हो जाता है, तो फिर माया तो किसी को भी नहीं छोड़ती, माया तो किसी की भी अपनी नहीं होती है, फिर ये बंदे को बर्बाद कर देती है। जो इंसान है लोभी वो फिर कहीं का ना रह पाता है, राम नहीं मिल पाता उसको, माया से भी जाता है। जो माया के लोभ में फंस जाता है तो कहते हैं कि उसको फिर परमात्मा भी नहीं मिल पाता और माया भी नहीं मिल पाती। कहते हैं कि दुविधा में दोनों गए, माया मिली न राम। वो दुविधा में फंस जाता है, उस इंसान की बुद्धि काम ही नहीं करती है, क्योंकि वो लोभ लालच से गिर गया है। लालच में जो गिरा है उसको भक्ति, उसकी, उससे भक्ति ना हो पाती है। जो लोभ लालच में फंस जाता है फिर उससे भक्ति नहीं हो पाती, चाहे लोभ लालच किसी भी प्रकार का हो, पैसे का हो, कोई और चीजों का हो, वो उसे बर्बाद ही कर देता है। मन की मति पर चलता है तो उसे न गुरमत, मन मत, मन की मति पर चलता है वो उसे न गुरमत पाती है। लालच ही करना है तो मन प्रभु भक्ति का लालच कर। कितना सुंदर हमें सतगुरु बाबा जी इस शब्द के सारे सारांश द्वारा समझा रहे हैं कि इंसान अगर तूने लालच करना है तो इस प्रभु की भक्ति का लालच कर, इस माया का लालच नहीं करना। माया के लालच में तो तू बर्बाद हो जाएगा। जिस कद, जिस तरफ तेरे कदम बढ़ने थे उस कदम, उस तरफ ये माया कदम ही नहीं बढ़ने देगी। यही हरदेव जो गुरु को भाए, भाए उस युक्ति का लालच कर। गुरु को क्या अच्छा लगता है? गुरु को तो सेवा सिमरन सत्संग अच्छा लगता है, संतों महापुरुषों से प्यार अच्छा लगता है, ईमानदार रहना अच्छा लगता है। अगर हमने लोभ लालच करना है तो इस परम पिता परमात्मा का जितना भी हो सकता है हम नाम धन इकट्ठा करें, यही अंत समय साथ जाएगा और कुछ भी साथ जाने वाला नहीं है। खाली इंसान खाली हाथ आया है लेकिन जाएगा नाम रूपी दौलत लेकर। वही नाम रूपी दौलत लेगा जो इस माया से बचकर रहेगा, जो मायापति से जुड़ेगा उसके साथ ही ये राम नाम रूपी दौलत जाएगी। खाओ खर्चो रल मिल भाई, तोट ना आवे वद्धो जाए। ये राम नाम रूपी खजाना तो ऐसा है जितना जितना हम खर्च करते जाते हैं उतना उतना बढ़ता चला जाता है।
साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना, आगे के लिए सद्बुद्धि देना, सद्विचार देना, सद्मार्ग देना। और आप जी के लिए भी सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास है, सच्चे पातशाह सारे संसार का भला करना, सारे विश्व का कल्याण करना, सभी के घर में खुशियां हो, खेड़े हो, बहारें हो, सभी खुशियों से अपना जीवन व्यतीत करें। साध संगत जी प्यार से कहना धन निरंकार जी।